नमाश्कार दोस्तों आपका हमारी यूटीव चैनल में हरदिक स्वागत है आज हम एक नई बीमारी लेकर के आपके सामने प्रस्तुत हैं जिसका नाम है सुराइसिस सुराइसिस क्या है सुराइसिस एक आटोमेंटरी टाइप स्किन डिसाडर है इसका मतलब यह होता है कि चमड़ी यानि स्किन की डेली सेल्स नई तो बन रही है बाकि यह नई बनने की संख्या बहुत ज़्यादा हो जाती है डेली हमारी सरीर के अंदर जो इसकिन सेल्स है आकर के जुड़ जाती है और हमेरी इसकिन जो हमेसा तरो ताजा रहती है इसकिन सेल्स की जो लाइफ है यदि हम बात करें तो यह 300 गंटे की होती है बाकि जब यह रोग होता है तो इसकी जो पूरी लाइफ है वह 300 गंटे से गट करके 36 गंटे की रह जाती है सुराइसिस हम कम होने के कारण तवच्छा की सेल्स पर या परत सामाने से अधिक तेजी से बनने लगती है जिस कारण तवच्छा परत पर अभ्रग जैसी चमकीली परत बन जाती है और उसमें खुजली चलने लगती है और घाव बन जाता है यहाद इकतर रोग जो है बरसात या ठंड के मोस बन जाता था यहाद नहीं रहता है और इसका हमेरी कंटीनुलाज करते हैं तो ठीक हो सकता है यह हमारे इन यहादतों के कारण होता है मतलब हम जंग-फूड का सेवन करते हैं हमारी दिंचर्या अस्थवेस्थ हो जाती है अन परिस्तिटीयों के अंदर हमारा immediate system काफी कम जो हो जाता है तब जाकर कर यह रोग उत्पन होता है इसलिए हमें दोस्तों आपने खान पान के उपर विस्स ध्यान देना चाहिए स्वराइशिस रोग के प्रकार क्या है अब हम उसके बारे में बताएंगे प्लेक्स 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 प्लेक् इसके कारण सरीर पर हल्की सी सिल्वर इया अबळग जैसी एक चांदी की सफ़े लाइन बन जाती है और इसमें लाल रंग के दब्बे के साथ जलन होने लगती है यह सरीर के किसी भी हिस्से पर हो सकती लेकिन अधिकतर यह होती है कोहनी में गुटने पर सिर में पीट में से लेकर के कुछ ज़्यादा भी हो सकते हैं उससे कम भी हो सकते हैं दूसरा अगला दिखते हैं पस्टूलर सुराइसिस यह दुल्लब तरह का रोग होता है यह अधिकतर वेस्क लोगों में ही पाया जाता है या इसे हम पॉल्मोनेट्री भी कह सकते हैं अक्सा हतेलिय तल्वा या कभी-कभी पूरी सरी में लाल दाने हो जाते हैं जिससे मवाद आता है पस्टूलर का मतलब यह पस्ट फार्मेशन हो जाना तो इसके अंदर पस दिखने में आता है इसके बाद अगला है स्वराइटी का अर्थराइटीस यह में दर्द उंगलियों और नाखुनों में सुजनादी जैसी समस्या होती है अगला है इत्प्त्रो डर्मिक सोराइसिस इसमें चेहरे सई शरी की 80% से अधिक तवचा पर जलन के साथ लाल चकते हो जाते हैं शरी का तापमानाव सामाने हो जाता है हार्डवीडड बढ़ जाती है और यह पूरी सरी में या पूरी स囉ounty जलन में थी जलन होती है और भी अने समस्या है इसमें उत्पन हो जाती है अब इसके बाद हम सक्केल्प डूती होता है और या यह आप अधिकतर देख सकते हैं कि कि इसके प्रकार के साथ साथ हम इसको देखते हैं कि इसके किस तरीके से का ट्रीटमेंट किया सकता है इसके ट्रीटमेंट के बारे में अब हम आपको बताते हैं कि इसका निदान कैसे कैसे हो सकता है और इलाज किस तरह से करना चाहिए सबसे पहले हमें यहाँ पर इस सुरैसिस बीमारी के अंदर क्या भुजन होना चाहिए पहले उसके बारे में जान लेते हैं एक्सपोर्ट का कहना है कि सुरैसिस जो है संतुलित आहार यदि लेते रहते हैं तो इस से इस बीमारी से लड़ने में बहुत ही मदद मिलती है और पेसेंट को या रोगी को बहुत ही अच्छा अनुबह होता है सुरैसिस के मरीज जिनमें डाइबीटीज हो रही हार्ट या ब्लड प्रिशर की बीमारी है तो उनका खत्रा बढ़ जाता है इसलिए इन सब को हेल्दी डाइट से बहुत जल्दी कंट्रोल करना चाहिए सुरैसिस जेनेटिक तो है ही पर यह किसी को भी परिशान कर सकता है इसे वक्त में हमें इसके डाइट के ओपर विटामिन सी, विटामिन डी, हरी सबजियां है, चावल है जिसे अनाज का सेवन नीमित करना चाहिए, साथ ही हमको यहाँ पर व्यायाम वगरा करते रहना चाहिए और भी जो क्रीम वगरा हम लगाते हैं, वो ऐसे मॉस्टराजर रियुक्त क्रीम हो, जो की तवचा को हमारी हमेसा ड्राइट न होने दे यहाँ हम दोस्तों, इलेक्ट्रोंपेती से इसके उप्चार के बारे में जानते हैं, यहाँ पर हमको किन किन उजदियों का उप्योग करना चाहिए, S1, S5, L1, C5, F1, V1, A3 और WV का उप्योग, हम यहाँ पर अधिक तर हलकी मातराओं के मिक्षर के रूप में यह करते हैं इसके साथ साथ हम यही इसके external use की बात करें, S1, L1, L2 को गुनगुने पानी के अंदर डाल करके हमें इसनान करना चाहिए, यह हम यही इन उजदियों का उप्योग करते हैं, साथ में कभी कभी हमको जहां हमने का S1, L1 या L2 का उप्योग करना चाहिए, उसके साथ में हम WV गरम गुनगुने पानी के अंदर डाल करके इसनान कर सकते हैं, अब यहाँ पर हमने दोस्तों आपको यह बताया है, इसके साथ साथ हम आपको patent बोजदी के अंदर बताते हैं, जिससे आपने हमारा एकजिमा के अंदर, एकजिमा का वीडियो देखा, उसके अंदर हमने जहा आपको white color का बताया था और यहाँ पर हम सोराइसिस के अंदर आपको rate color का बता रहे हैं, यह तीनों चीजे हमें लगातार यूज़ करनी चाहिए, साथ ही पेट को साफ करने के लिए, हमें Slexa syrup का उप्योग करना चाहिए, साथ ही Skincare syrup का continue उप्योग करना चाहिए, और healthy भूजन करना चाहिए, इन सब चीजों के दारा हम इसको बहुत ही जल्द ठीक कर सकते हैं, Electromopathy में किन-किन लोगों को सफल परिणाम प्राप्त हुआ है, उनके वीडियो, उनके फोटोग्राप्स हम इहां पर कुछ लोगों के दे रहे हैं, या आप हमें इसके बारे में जानकरी चाहते हैं, तो आप हमें हमारे description box में नंबर दिये गए हैं, उन नंबर पर आप काल करके आप हमें हमसे इन सब की जानकरी प्राप्त कर सकते हैं, धन्यवाद दोस्तों, अगले हम नए वीडियो अर्टी के रिया, यानि जिसको सीथ पित्ती कहा जाता है, उसके बारे में अगले वीडियो में मिलते हैं, धन्यवाद, नमस्कार झाल